Hello everyone, welcome to CUET entrance exam preparation. So जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस बार आप लोगों ने या तो CUET दिया था और एडमिशन नहीं हो पाया, या फिर आप लोग में से ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जो अगली बार आप लोग CUET का एंट्रेंस एग्ज़ाम देने वाले हैं और उसमें भी अगर foreignlanguage के बारे में आप जो है स्टडी आगे करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Delhi University के जो कोर्स है BAForeignlanguage ऑनर्स, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन-कौन से पेपर्स में आपको जो है अपियर होना पड़ेगा। तो उससे पहले फटाफट आप लोग अगर मान लीजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें सो that आपको सारा अपडेट मिलता रहे। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि एग्ज़ाम ट्रेजरी की तरफ से ऑनलाइन क्लासेस जो है प्रोवाइड की जाती है। तो क्लासेस के बारे में अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग कॉल या मैसेज कर सकते हो नंबर 8448878849। तो इस पे आपको कॉल या मैसेज करना है और हम लोग आपको सारा डिटेल्स भी बताएंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो Delhi University में, ये आज हम लोग बात करने से Delhi University का, और इसमें हम लोग सीट्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो Delhi University में BAFrench में अगर आपको एडमिशन लेना है तो ये जो हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं ये है BA ऑनर्स फ्रेंच, फ्रेंच, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मान लीजिए हम लोग देखते हैं फ्रेंच का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है या प्रोग्राम इस पे कि आपको कौन से सब्जेक्ट्स में एग्ज़ाम देना होगा, तो यहाँ पे आप देखिएगा कि दो कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट्स हैं जिससे कि आप चूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले कॉम्बिनेशन वन है, कॉम्बिनेशन वन है फ्रेंच फ्रॉम लिस्ट ए। तो एक बार हम लोग देख लेंगे लिस्ट ए क्या है, और फिर है any two subjects from list B one, any one subject either from list B one और लिस्ट बी टू। तो सबसे पहले अगर हम लोग इसको देखते हैं तो ये है आपका लिस्ट ए। लिस्ट ए में बहुत सारे लैंग्वेजेज हैं, both foreignlanguage and Indian languages including English. तो फ्रेंच ऑनर्स में एडमिशन लेने के लिए या तो यहाँ पे कहा गया है कि एक जो कंडीशन है, पहला क्राइटेरिया क्या है या कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट्स क्या है कि अगर मान लीजिए आपने क्लास ट्वेल्थ तक फ्रेंच पढ़ा है या आपको फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में जानकारी है तो आप फ्रेंच का एग्ज़ाम दे सकते हैं। अब देखिए फ्रेंच अगर आपने पढ़ा है, क्योंकि ये सब्जेक्ट जो है, ये पेपर इसका जो है फ्रेंच लैंग्वेज में ही कंडक्ट होगा, यानी आपने फ्रेंच अगर चूज़ कर लिया यानी कि आपको एग्ज़ाम में अपियर होना पड़ेगा।
दूसरा यहाँ पे है list B one, list B two. तो list B one, list B two basically वो सारे सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आपने क्लास ट्वेल्थ में स्टडी की है, या तो आप साइंस साइड से हैं या आर्ट साइड से हैं या कॉमर्स साइड से हैं, तो सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे आपको लिस्ट आउट कर दी गई है। तो आप या तो यहाँ से इन सारे सब्जेक्ट से कोई भी दो चूज़ कर सकते हैं, या फिर उसके अलावा यहाँ से एक चूज़ कर सकते हैं, या अगर आपके पास बी टू वाले सब्जेक्ट्स में आप नहीं अपियर होना चाहते हैं तो ये बी वन है, लिस्ट बी वन, इसी से कोई भी थ्री सब्जेक्ट, और वो सब्जेक्ट चूज़ करने हैं जिसमें आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाई की है। फॉर एग्जांपल अगर आप साइंस सब्जेक्ट से हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स जैसे सब्जेक्ट से है आप उसको चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिया गया है कि test paper mentioned in section two of the C U T have been categorized under list B one and list B two. और एक बार सेपरेटली भी हम लोग ये चीज़ देखेंगे। जैसे यहाँ पे आप एक चीज़ जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी कि ये सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूड कर दिए गए हैं और यूजुअली हिंदी और इंग्लिश होता ही है। तो अगर मान लीजिए आपने फ्रेंच नहीं पढ़ा है, हिंदी इंग्लिश पढ़ा है, तो उसमें क्या कंडीशन है, क्या आप उसमें कैसे अपेयर होइएगा। तो यहाँ पे आपको दिया गया है कॉम्बिनेशन टू, तो any one language from list one, यानी फिर यहाँ पे दूसरा कॉम्बिनेशन क्या है, जो लिस्ट वन है आपका, यहाँ पे जो लिस्ट वन मेंशन किया गया है इसमें से आप कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपने हिंदी पढ़ा है तो आप हिंदी चूज़ कर सकते हैं, या मान लीजिए आपने इंग्लिश पढ़ा है तो आप इंग्लिश भी चूज़ कर सकते हैं। अगर आपने स्टेट यूनिवर्सिटी से अपनी पढ़ाई की है और वहाँ पे स्टेट यूनिवर्सिटी में आप देखिएगा फॉर एग्जांपल अलग अलग लैंग्वेजेस पढ़ाई जाती है, बंगाल में बंगाली होता है या मलयालम है, मराठी है, जो भी लैंग्वेज है आपको उस लैंग्वेज का, तो एक चीज़ तो कंफर्म हो गया कि एक लैंग्वेज पेपर देना है। उसके अलावा आप यहाँ पे देखिएगा कि एनी टू सब्जेक्ट्स और any one subject from either B one और बी टू, तो बाकी दोनों कंडीशन दोनों सेम ही है। तो एक चीज़ जो हो गया एनी, एक हो गया आपका any language paper, any language paper, और दूसरा हो जाता है आपका एनी सब्जेक्ट पेपर। तो सब्जेक्ट पेपर बेसिकली जिसमें आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाई की है, तो लिस्ट बी वन और प्लस बी टू, तो यू बी वन से आपको कोई भी दो चूज़ करना है और बी टू से या तो एक चूज़ कर लीजिए या फिर आप बी वन से कोई भी थ्री चूज़ कर लीजिए। तो ये कंडीशन है कि आपको इन इन पेपर्स के एग्ज़ाम देने होंगे। तो अगर आप ओवरऑल देखिएगा तो टोटल आपको फोर डिफरेंट सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम देने होंगे अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन चाहते हैं तो। और अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि इफ्लू के लिए क्या करना है, या फिर मान लीजिए jnu है, बी एच यू है, अलग-अलग आपकी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, कहाँ कहाँ कौन-कौन से कोर्सेज हैं, उसके बारे में भी हम लोग सेपरेटली बातें करेंगे।
तो अब आते हैं कि कौन-कौन से कॉलेजेज हैं। तो देखिए, जो French honours, BA French honours का कोर्स है अंडर दिल्ली यूनिवर्सिटी, तो ये आपका department of German and Romance studies में ही पढ़ाई जाती है। तो ये किसी कॉलेज बेस्ड ये कोर्स नहीं है, ये आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी का प्रॉपर एक मेन डिपार्टमेंट है जर्मन एंड रोमांस लैंग्वेज का, ठीक है। तो अगर अब हम लोग बात करते हैं सीट्स को लेकर, तो अंडर रिजर्व या अनरिजर्व कैटेगरी में टोटल 19 सीट्स हैं। शेड्यूल कास्ट के लिए आपके लिए 7 सीट्स हैं। शेड्यूल ट्राइब से अगर आप बिलोंग करते हैं तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है वो 4 है। ओबीसी के लिए 13 है और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है आपका 6 सीट्स है। तो इसी को अगर आप टोटल कंबाइन कर लीजिएगा तो अराउंड 49 सीट्स आपके हो जाते हैं। तो एक चीज़ 20, 30, 40, 49, यस 49 सीट्स आपका हो जाता है दिल्ली यूनिवर्सिटी में। तो अगर आप मान लीजिए फ्रेंच के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एक तो ये है कि सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी में नहीं अप्लाई करना है, बाकी यूनिवर्सिटीज़ भी अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ है, फॉर एग्जांपल jnu है, BHU है, EFLU है, जामिया है, उन सब के बारे में भी आपको बताएंगे। लेकिन ज़रूरी ये चीज़ हो जाती है कि प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट किया जाए, और एग्ज़ाम ट्रेजरी की तरफ से जो कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है, इंग्लिश की प्रिपरेशन कराई जाती है, फिर बाकी जैसे जनरल टेस्ट होता है जहाँ पे आप jnu की अगर आप बात करें, EFLU की बात करें, BHU है, तो वहाँ पे आपको जनरल टेस्ट का एग्ज़ाम देना होगा। तो उन सभी का जो है प्रिपरेशन कराया जाता है। तो इसी तरीके से हम लोग अलग-अलग सब्जेक्ट के बारे में भी डिस्कस करेंगे, अलग-अलग कोर्सेज़ के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो अगर मान लीजिए आप सीरियस हैं तो अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। और प्रिपरेशन के लिए आपको कॉल या मैसेज करना on the number 8448878849। और प्रिपरेशन में आपको जो प्रीवियस पेपर्स भी सारे प्रोवाइड किए जाएंगे, अलग-अलग डेज को जो एग्ज़ाम हुआ था, सो that आपको पता चल जाए कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उस अकॉर्डिंग आप अपना प्रिपरेशन अभी से शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा भी एडमिशन रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए इन यूनिवर्सिटीज़ लाइक jnu या फिर DU, BHU, HCU या EFLU, तो इन सब में भी आप एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए क्या प्रोसेस है ये सब कुछ कंप्लीट आपको बताया जाएगा। तो होपफुल ये वीडियो आपको पसंद आए, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को भी लाइक कर लें, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा भी आपके पास और कोई इन्फॉर्मेशन है जो आप चाहते हैं तो प्लीज़ आप कॉल या मैसेज कर सकते हैं या वीडियो के कमेंट पे भी कमेंट कर सकते हैं। So thank you and we wish you all the best.